हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज मैं करने वाला हूं इस टैंक का कॉस्ट का रिवील, ठीक है। तो देखेंगे इस टैंक का कॉस्ट क्या पड़ा है मुझे, आ, क्या सही डील रहा कि नहीं रहा। मैं बोलता हूँ इस टैंक को न्यू टैंक, पर ये न्यू टैंक है नहीं, ठीक है। ये सेकेंड हैंड टैंक है और ये मुझे लगता है जिस कस्टमर का था टैंक आ, वो इसमें कछुआ रखे हुए थे, क्योंकि देख सकते हैं बासिंग एरिया बना हुआ है। उसे मैं रिमूव नहीं किया, रहने दिया, बाद में देखेंगे जब OSCAR बड़ी हो जाएगी तो हटा देंगे उसको। तो ये है हमारी OSCAR और paku tank. इसमें बहुत सारे लोगों ने मुझे सजेस्ट किया कि पीकॉक बास ऐड करने के लिए और अरवाना, तो अरवाना और पीकॉक बास दोनों मैं इसमें ऐड करूंगा। अरवाना के लिए शायद ये छोटी हो जाएगी टैंक, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा स्पीडली ग्रोथ होती है और OSCAR कभी कभी अरवाना पे अटैक भी करता है। पर अभी ये छोटी है OSCAR, तो अभी तो मेनली अटैक नहीं करेगा। तो अरवाना ला के देखेंगे, फिर एक आध ईयर में यानी एक से डेढ़ साल बाद वापस से टैंक साइज बढ़ा देंगे, सेवन एट फीट तक कर देंगे। तो ये है हमारी OSCAR और paku. अब ये टैंक साइज की टैंक साइज पहले जानेंगे, उसके बाद हम सब कॉस्ट जानेंगे, ठीक है। और आप सब मुझे बताएंगे कि ये सही डील था कि नहीं था, कि ज़्यादा पैसा ला या फिर सब कुछ सही है। तो इस टैंक की साइज है, अगर लेंथ की बात करें तो इस टैंक का लेंथ है चार फीट यानी अड़तालीस इंच इसकी लेंथ है, हाइट है चौबीस इंच और जो उसकी चौड़ाई है वो है पंद्रह इंचेस। और इसमें मैं रखा हूँ OSCAR और paku. प्लेको फिश क्या इसमें ऐड करूँ, लेकिन प्लेको फिश बहुत ज़्यादा गंदगी करेगी, वो गंदगी साफ कम करती है और गंदगी ज़्यादा करती है। इधर मैं पानी भी चेंज किया था, पर नीचे मैं कुछ कजली वगैरह देख ही सकते हैं, उसको मैं चेंज, उसको मैं बदल नहीं पाया, हटा नहीं पाया, क्लीन नहीं कर पाया हूँ। तो जल्दी देखेंगे, इसको भी फिर से क्लीन कर देंगे। इसका फिल्टरिंग सिस्टम का कुछ उपाय आप सब बता सकते हैं। इसमें दो पावर फिल्टर लगा हुआ है, इधर भी लगा हुआ है, इस साइड भी लगा हुआ है, पर ये उतना काम नहीं करता है। तो आप सब एक बार सजेस्ट करेंगे कि कौन सा इसमें फ़िल्टर यूज़ करें, hang on back filter use करें या फिर टॉप फिल्टर यूज़ करें, जो भी आप बोलेंगे आप सब ज़रूर बताएंगे, क्योंकि इसमें सम आ, नहीं बना हुआ है। तो सम जब नहीं बना हुआ है तो, तो आपको एक्सटर्नल फ़िल्टर ही ऐड करना पड़ेगा, अलग से ला करके फ़िल्टर ऐड करना पड़ेगा। तो आप सब बताएंगे कौन सा फ़िल्टर चार फीट वाले एक्वेरियम के लिए बेहतर होगा, अगर आप एक्सपीरियंस किए हो। मैं तब तक पावर फिल्टर से ही काम चला रहा था, लेकिन OSCAR बहुत ज़्यादा गंदगी करती है और इसे सबसे ज़्यादा गंदगी करने वाली फिशेज़ में से एक है। तो ये पूरे टैंक को देख सकते हैं क्या हालत बना ली है। तीन दिन हुआ है मात्र पानी चेंज करने से, पूरा हालत ख़राब है इस टैंक का, नीचे गंदगी है, पर पानी क्लीन है, पानी में कोई दिक्कत नहीं है, पर नीचे की वजह से ये उतनी ज़्यादा साफ नज़र नहीं आ रही है। और थोड़ा लाइटिंग भी प्रॉब्लम है। अगर लाइटिंग की बात करें तो देख सकते हैं ये एक्वेरियम में सट गई है। तो एक्वेरियम में सटने की वजह से ये जो आप देख रहे हैं, ये यहाँ पे मैं एक ट्यूबलाइट लगाने वाला हूँ परसों तरसों, तो फिर पूरा ये फोर फीट एक्वेरियम में अच्छे ढंग से लाइट आ जाएगा, फिर ये थोड़ा और ज़बरदस्त दिखेगी और क्लीन भी मैं कर दूंगा अच्छे ढंग से। और आप सब फिल्टर का मुझे ज़रूर बताएंगे।
कि इस वाले टैंक में कौन सा मैं फ़िल्टर यूज़ करूँ। चलिए आते हैं अब कॉस्ट के ऊपर। तो ये मुझे टैंक आ, मिला है थ्री थाउजेंड रुपीज़ में। थ्री थाउजेंड में ये पूरा सेट मिला है, सिर्फ शीशा की बात हो रही है, यानी एक्वेरियम की बात हो रही है, फ़िल्टर वगैरह हमारा है। सब कॉस्ट अगर मिला के बात करें इस टैंक की तो थ्री थाउजेंड तो सिर्फ टैंक का है। आ, इधर दो फिल्टर लगा हुआ है, पावर फिल्टर, ये छः सौ का है, आ, वो आठ सौ का है, तो आठ और छः हो गया फोर्टीन हंड्रेड, यानी चौवालीस सौ हो गया। ऑक्सीजन अगर ऐड करेंगे तो थ्री हंड्रेड का है, तो थ्री हंड्रेड ऐड कर दीजिए तो हो जाएगा आपका कितना, forty seven thousand, forty seven hundred. और हीटर है आपका दो सौ और दो सौ चार सौ का, इक्यावन सौ समझ लीजिए इसका कॉस्ट है अभी पूरे इस टैंक का, ठीक है। स्टैंड स्टैंड नहीं जोड़ते हैं, ये सब बहुत पहले बन चुका है। पर सिर्फ अगर इस टैंक की बात करें तो मुझे कैप लगा के मिल रहा था तीन हज़ार पाँच सौ में, लेकिन मैं मुझे कैप की कोई आवश्यकता है नहीं, क्योंकि कैप कहाँ मैं दूंगा, जब ट्यूबलाइट लाइट लगाऊंगा तो फिर कैप का कोई ज़रूरत बनता नहीं है। पर OSCAR जंपिंग फिशेज है, इसे रिवर डॉग कहा जाता है, तो मैं इसमें शीशा है मेरे पास दो, ऊपर से डाल दूंगा ताकि ये सही ढंग से रहे और जंप ना करे। तो ये है आपका OSCAR, जिसमें थ्री थाउजेंड रुपीज़ मैं खर्च किया हूँ इस टैंक में। अब ये सस्ती डील है, महंगी डील है, I don't know, आपसे बताएंगे हमें। अगर सही ढंग से मैं ख़रीद पाया तो सही ही है, बाकी अब जितना भी अगर ज़्यादा कॉस्ट भी पड़ गया तो कोई बात नहीं, मेरे पास ही रहेगी। तो ये है हमारी OSCAR. अभी मैं OSCAR को बहुत ज़्यादा बढ़ने की उम्मीद करता हूँ, ये तुरंत बढ़ जाती है, मतलब एक आध साल में आप देखेंगे जब ये बहुत हैवी बढ़ जाएगी। अभी भी मुझे लग रहा है कि बहुत इंक्रीज हुई है जब से फोर फीट वाले टैंक में गई है, ज़बरदस्त तरीके से इसका बढ़ने का साइज बढ़ गया। ये बहुत छोटी थी, अगर आप पिछला वाला मेरा वीडियो देखेंगे तो ये OSCAR बहुत छोटी है, रेड चिली OSCAR, लेकिन अब देखिए कितना बढ़ गई है। ये भी इसी का है भाई बंधु, और सबसे मॉन्स्टर हमारे फिशेस, इसका नाम है टाइगर OSCAR. इधर भी है टाइगर OSCAR. अब इसमें अगर आप सजेस्ट करेंगे तो कौन सा OSCAR मैं ऐड करूं, क्या इस पाकू को रिमूव कर दूं, क्योंकि ये बहुत बार परेशान करती है OSCAR को, मैं देखा हूँ, लेकिन ज़्यादा हार्म नहीं पहुँचाती है, OSCAR भी इसको दौड़ा देती है। पर ये paku बहुत बढ़ने वाली मछली है, मतलब दो से ढाई फीट की हो जाती है। तो अभी तो कोई दिक्कत नहीं है, चार ज़्यादा इंचेस की नहीं है, छः से सात इंचेस की है, लेकिन कुछ दिनों के बाद ये बढ़ जाएगी बहुत ज़्यादा, तो फिर इसको रिमूव करेंगे ही। ये है हमारी OSCAR tank. तो थ्री थाउजेंड में ये कैसा डील रहा आप सब कमेंट करके बताएंगे। अगर वीडियो पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। OSCAR बहुत ही ज़बरदस्त फिशेज होती है, पर आप इसे तीन फीट सबके एक्वेरियम में मत रखें, क्योंकि तीन फीट के एक्वेरियम में अच्छे ढंग से रहेगी नहीं। आप इसे कम से कम चार फीट के एक्वेरियम में रखें, तब बहुत दिन ये सर्वाइव करेगी। बहुत लोग दो फीट में सजेस्ट कर देते हैं, मतलब मैं भी यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो देखता हूँ, तो मुझे लगता है कि दो फीट में सजेस्ट करना बेकार बात है, नहीं रहती है दो फीट में। आ, गलत फहमी में आप सब मत रहिएगा कि दो और एक फीट में रह जाएगी। ये कम से कम चार फीट आपको चाहिए, ठीक है। अगर OSCAR आपके घर में दस साल रहना चाहिए तो चार से पाँच फीट का एक्वेरियम चाहिए। चलिए जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद है तो सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल को और एक लाइक कर लेंगे। Thank you.